इसके बाद हम आते हैं अपने पुराण पे। पहले हम बात करते हैं वेद। कितने वेद हैं?
वेद तो चार है, जैसे कि सर्वप्रथम कहा जाता है Atharva Veda को सर्वप्रथम कहा जाता है।
कौन से कौन से? अच्छा,
Atharva Veda जब ब्रह्मा जी के मुखारविंद से उत्पत्ति हुई थी पूर्व दिशा की तरफ, तो वो Atharva Veda पूर्व दिशा के उनके मुखों से निकला और दक्षिण दिशा की तरफ हुआ Yajur Veda, Sama Veda, Rig Veda, ये चारों वेदों की उत्पत्ति हुई तो ब्रह्मा जी के मुखारविंद से। तो शास्त्र में ये भी कहा जाता है कि पंचम ऊर्ध्व, माने उनका एक पंचम ऊर्ध्व से 18 पुराणों की रचना हुई, जिस 18 पुराणों में भगवान के लीलाओं का गुणगान किया गया था। भगवान इस धरातल पर आए या इस धरातल पे कौन-कौन किस किस रूप में आए, तो कैसा कैसा कार्य किए, तो ये इतिहास, इतिहास क्या, ये शास्त्र से हमें एक प्रेरणा मिलती है। जैसे कि हम मानव जीवन तो पाए, तो मानव जीवन पाए तो हमें करना क्या चाहिए। जैसे अठारह पुराण का, 18 पुराणों को सूत्र एक ही है कि दान करो, धर्म करो, कर्म करो, हर व्यक्ति का अच्छा सोचो। जैसे पुराणों में मत क्या है कि किसी का अनहित हमें नहीं सोचना चाहिए। अगर परमात्मा को अगर आपको पाना है तो ये पुराणों के द्वारा ही हमें ज्ञान की प्रेरणा होती है, जिससे हम परमात्मा को जान सकते हैं, परमात्मा को पा सकते हैं। ये 18 पुराणों से ही हम जान सकते हैं।
वेद के बाद चार वेद हैं जैसे आपने बताया, तो आप क्या हर वेद को बता सकते हैं थोड़ा उसके ऑन डिटेल्स में?
चारों वेद हैं जी। देखिए, चारों वेदों से ही तो सारे श्री सनातन धर्म का, वेद पुराणों का जो वर्णन हुआ है, तो सब चारों वेद से ही हुआ है। अपने अपने आधार पे ऋषियों ने इन चीजों का वर्णन किए हैं। और जैसे Sama Veda हुआ तो संगीत हुआ, Yajur Veda हुआ तो ज्ञान, Atharva Veda, ये सब ज्ञान से ही है जो सनातन धर्म से संबंधित है।